हाय गाइस अस्सलाम वालेकुम। आज लेके आई हूँ प्रोटीन सैलेड। अगर आप अपनी डेली डाइट में सैलेड ऐड कर लेते हैं तो बॉडी को जितनी न्यूट्रिशन चाहिए सब मिल जाती है। तो इसके लिए डेली मैं कुछ न कुछ नए वेरिएशन करके लाती हूँ। देखिए, मैंने अभी जो कॉर्न की रेसिपी डाली थी, सेम कॉर्न जो चाट मैंने बनाई है वो मैं आज इस सैलेड में यूज़ करने वाली हूँ। तो ये रेसिपी भी काफ़ी फिलिंग है। दिन में अगर आपने एक लंच टाइम या डिनर में भी ले लिए, it's a complete मील। तो इसके लिए सबसे पहले करना क्या है, आपको चना लेना है, वाइट वाला काबुली चना। देखिए मार्केट में दो तरह के आते हैं, small big, any you can take. और इसको ओवरनाइट सोक कर दें या सिक्स आवर सोक कर दें। बाकी देखिए कैरेट है, टोमेटो है, स्प्रिंग अनियन है, कुकम्बर है, पनीर है। पनीर की भी रेसिपी ऑलरेडी हमने नेक्स्ट सैलेड में दी हुई है, तो इसलिए मैं यहाँ पे ऐड नहीं कर रही हूँ, because ये लेंदी बहुत हो जाता है वीडियो, फिर आप लोग बोर हो जाते हैं। तो रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और देखिए अब सबसे पहले रात को आप इसको दो तीन वाटर से वॉश कर लें चने को, और उसके बाद इसको सोक कर लें। देखिए मॉर्निंग में अब इसको मैं खोल के दिखा रही हूँ, अच्छे से ये सोक हो गया है। तो मैंने ओवरनाइट सोक किया है इसको। अब इसके बाद इसको वॉश करना है, दो तीन पानी वॉश करके फिर हम यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कुकर लिया और इसी में इसको ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसके बाद हम जितना भी चना हमें चाहिए उतना ही आपको लेना है। अदरक डालना बहुत ज़रूरी है, तो हाफ टी स्पून मैंने अदरक का पेस्ट डाल दिया है इसमें, और थोड़ा सा हल्दी डालना है और नमक डाल के इसको प्रेशर कुक करेंगे। हाई फ्लेम पे टू विसल लेनी है और टू विसल हम लो फ्लेम पे ले लेंगे, टू या थ्री विसल, that's it. यहाँ पे मैंने पोटैटो लिए हैं, ये देखिए पहाड़ी पोटैटो हैं। ये पोटैटोज़ जो होते हैं इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। ये वो जो नॉर्मल पोटैटोज़ होते हैं ना वो थोड़े से गीले हो जाते हैं, ये गीले बिल्कुल नहीं होते, ये अंदर से बहुत ही ड्राई रहते हैं और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है। तो सैलेड वगैरह के लिए आप इस तरह के पोटैटोज़ पहाड़ी अगर मिल जाते हैं ना रेड स्किन वाले, ये यूज़ कीजिए। तो इसको तो ऐसे ही सिर्फ बॉईल कीजिए और सॉल्ट डाल के भी खाएंगे ना तो भी अच्छा लगता है। तो बस इसको क्या करना है, पहले वॉश कर लेना है, फिर टेन मिनट्स के लिए पानी में डाल के छोड़ देना है। अभी देखिए टेन मिनट्स के बाद हम दिखा रहे हैं पानी इसका कितना धुंधला हो गया है, मीन्स गंदा है, हो गया, सारी इम्प्योरिटीज़ निकल गई है। बस इस तरह से इसको अच्छे से फिर से एक बार दो तीन बार रनिंग वाटर से इसको वॉश कर लेना है, हाथ से अच्छे से क्लीन करके। फिर सॉल्ट डाल के थोड़े पानी से इसको फिर हम बॉईल कर लेंगे। इतना वॉश इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम इसकी पील के साथ हम इसको यूज़ करेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए चना बॉईल हो गया है। इसको हमने अभी प्रेशर रिलीज़ होने के बाद ओपन किया। ये देखिए एकदम इजीली स्मैश हो रहा है।
अब इसको हम साइड में कर देंगे एक बोल में निकाल के। और जो इसमें एक्सेस वाटर है that I will not spoil इसको भी हम यूज़ कर लेंगे। आप चाहे आटा गूंदने में यूज़ कर लें, दाल बनाने में डाल दें, कैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इधर पोटैटो भी बॉईल हो गया है। देखिए हमें 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट ही बॉईल करना रहता है, ओवर कुक हमें नहीं करना है। तो चलिए असेंबल करते हैं। तो सबसे पहले मैंने चना ले लिया है और उसको डाल दिया है बोल में, जिसमें हमें सर्व करना है। और इसमें कैरेट डाली है, टोमेटो ले लिया है, वन टोमेटो कट किया है, कैरेट भी मैंने ग्रेट करके लिए और कुकम्बर के भी छोटे छोटे पीसेस कट करके ले लिए हैं। अब इसमें जाएगा स्प्रिंग अनियन मैंने डाली। देखिए जो चीज़ बड़ी हैंडी आपके किचन में हो वही आप डाल दें। अब देखिए ये कॉर्न की चाट मैंने बनाई है अभी, वही मैंने कॉर्न पूरा यूज़ कर लिया। इसमें फ्लेवर भी है, ऑरेंज भी इसमें पड़ा हुआ है, नमक मिर्च सब है और ये पनीर है। तो पनीर भी आप घर में बनाए ना बहुत अच्छा लगता है। फ्रेश पनीर बनाएं और डालें। और उसके बाद इसमें डालना है चाट मसाला। देखिए होममेड चाट मसाला है। और फिर पिंक सॉल्ट डाला। जब आप चाट मसाला डालें तो बहुत ही केयरफुल रहें कि सॉल्ट चाट मसाले में भी होता है, तो नमक उसी हिसाब से आपको थोड़ा कम ही डालना है। यहाँ पे मैंने वन लेमन इसमें स्क्वीज़ किया है। आपको जितना चाहिए खट्टा उस हिसाब से आप हाफ भी कर सकते हैं। तो ये इस तरह से मैंने वन लेमन स्क्वीज़ कर दिया। अब ग्रीन चिली मैंने चॉप करके इसमें डाल दी है। ये आपके ऊपर है, आप कितना तीखा चाहते हैं उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। कोरिएंडर लीफ चॉप की हुई डाल दी है इसमें। देखिए अब ये बड़ी ही कलरफुल सी सैलेड हो गई है तैयार। और जो पोटैटो है वो मैंने साइड में रखा हुआ है, इसको हमने स्मैश किया और थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके नमक डाल के इसके बाद ऐसे ही खाया गया है। तो ये सैलेड के साथ में थोड़ा सा हमने पनीर को ग्रेट करके रखा था, वो पनीर भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। तो उससे क्या है ना कि छोटे छोटे पीसेस हो जाते हैं ग्रेट करने से और इजीली पूरी सैलेड में उसका फ्लेवर आ जाएगा। फिर कोरिएंडर लीफ से मैंने इसको गार्निश कर दिया है, थोड़े से कैरेट के जूलियंस ऊपर से डाल दिए हैं। तो ये हो गई है कंप्लीट सैलेड रेडी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो like share subscribe. Thanks for watching, take care, bye bye, see you in my next video. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें।